तो फ्रेंड्स, जो यह प्लान आप लोग देख रहे हैं इसका साइज है चालीस बाई पचास फीट। यह उत्तरमुखी घर का नक्शा है, इसको वास्तु के अनुसार बनाया गया है। और इसके जो कमेंट्स करने वाले हैं उनका जो है रिक्वायरमेंट था कि जो है टू बी एच के होना चाहिए और चारों तरफ से इसमें सफिशिएंट जगह होना चाहिए वेंटिलेशन के लिए। और वह बिहार के रहने वाले हैं, तो उनसे मेरी बातचीत हुई थी, तो उनके कमेंट्स के आधार पर यह प्लान मैं बनाया हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि उनको यह प्लान ज़रूर पसंद आएगा और आप लोग भी इस प्लान को पसंद करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं unik home design और आज मैं आप लोगों के लिए चालीस बाई पचास फीट का होम प्लान लेकर आया हूँ। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो लोग चैनल पे नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिए, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। हो सके तो दोस्तों में भी शेयर करें, जिससे कि यह सभी ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सके और सभी लोग इसका लाभ उठा सकें। तो दोस्तों, एक लाइक तो बनता ही है, तो तुरंत एक लाइक कर दें। और चलिए इस प्लान को अब हम लोग ब्रीफ में देख लेते हैं। तो यह उत्तरमुखी प्लान है और इसका जो चौड़ाई है वह है चालीस फीट और जो लंबाई आप लोग देख पा रहे हैं यह है पचास फीट। और यहाँ पे रैंप लग जाएगा, रैंप से हम एंट्री करेंगे। तो आप लोग देख रहे हैं कि यह जो रेड वाला लाइन है यह बाउंड्री वॉल है साढ़े चार इंच का, और यह जो ब्लू कलर का आप लोग देख पा रहे हैं यह जो है कॉलम है बाउंड्री वॉल में, क्योंकि यदि आप इतना लंबा बाउंड्री वाले कॉलम नहीं देंगे तो वह गिर सकता है, इसलिए जो है नौ इंच का कॉलम दे देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यह आप आर सी सी का भी दे सकते हैं और चाहें तो आप जो है ब्रिक का भी दे सकते हैं, आपके ऊपर यह डिपेंड करता है। आर सी सी का देंगे तो और भी अच्छा है, इसमें स्टील का उपयोग कम करिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे तो आप ब्रिक का भी दे सकते हैं। तो डिपेंड करता है कि आपका बजट कैसा है, कितना है, जो भी है वह हम लोग बाद में देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है नॉर्थ ईस्ट में बोरिंग के लिए स्थान दिया गया है इतना, तो नॉर्थ ईस्ट में बोरिंग कराया जा सकता है, उत्तम होता है। और यहाँ पे देखिए जो है पोर्च दिया गया है, यहाँ से लेके यहाँ तक इसका जो है यह दस फीट चौड़ा है, तो सफिशिएंट जगह है एक पार्किंग के लिए। और एक खूबसूरत सी जो है कार इसमें पार्क की गई है, तो एक लाइक तो बनता ही है। तो आप लोग इस कार के लिए एक लाइक कर दें और हमें कमेंट्स करके बताइए कि आपके पास कौन सी कार है और उसके पार्किंग के लिए आप लोग कितना स्पेस देते हैं, तो कमेंट्स करके बताना ना भूलें।
और यहाँ पे देखिए फ्रंट में जो है छः फीट का लॉन दिया गया है। यहाँ पे आप फूल पौधा लगा सकते हैं, तो एकदम ग्रीनरी रहेगा, आपको वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और बाकी तरफ जो है तीन फीट का पैसेज दिया गया है वेंटिलेशन के लिए, क्योंकि जो प्लॉट है वह तीनों तरफ से पैक है और सिर्फ फ्रंट से ही ओपन है। उनके पास जगह भी बहुत था, इसलिए तीनों तरफ से तीन तीन फीट और फ्रंट से छः फीट यहाँ पे दिया गया है। तो देखिए यहाँ से जो है मेन गेट लगेगा अपना और हम एंट्री करेंगे हॉल में। जो हॉल का साइज वह है चौबीस फीट सात इंच बाई बारह फीट का। यहाँ से लेके यहाँ तक चौबीस फीट सात इंच है और यहाँ से लेके यहाँ तक जो है वह है बारह फीट। यहाँ पर एक और फाटक लगेगा और हम एंट्री करेंगे लिविंग में। तो जो लिविंग का साइज है वह है दस बाई बारह फीट का। थोड़ा जूम कर देता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए लिविंग है, लिविंग का साइज है दस बाई बारह फीट का और जो हॉल है इसका साइज है चौबीस फीट सात इंच बाई बारह फीट का। और हॉल से देखिए यहाँ पर एक बेडरूम के लिए डोर जो है बनाया गया है। देखिए यह बेडरूम है, इसका साइज है ग्यारह बाई बारह फीट, तो सफिशिएंट साइज का यह जो बेडरूम है। और उसमें देखिए बेड का भी लेआउट किया गया है, आप चाहें तो इसको अपनी सुविधा के अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। और हॉल से ही देखिए कॉमन टॉयलेट दिया गया है, इसका साइज है सात फीट छः इंच बाई पाँच फीट का, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक सात फीट छः इंच है और यहाँ से लेके यहाँ तक पाँच फीट है। तो फ्रेंड सफिशिएंट साइज है टॉयलेट का। और देखिए यहाँ पे जो है एक स्टोर दिया गया है किचन के लिए, इसका साइज है सात फीट छः इंच बाई छः फीट तीन इंच का। और यह जो है इसमें कुछ प्लेटफॉर्म लगा दिया गया है, तो सामान रखने के लिए रैक जो बोलते हैं। और यहाँ पे देखिए जो है मास्टर बेडरूम दिया गया है जो साउथ वेस्ट के किनारे पर। ये देखिए मास्टर बेडरूम है, इसका साइज है बारह बाई बारह फीट का, तो सफिशिएंट साइज है। चलिए आप लोग देख सकते हैं। और इसमें भी कोई एक खूबसूरत सा बेड का लेआउट किया गया है। आप चाहें तो उसको अपनी सुविधा के अनुसार इस साइड में या इस साइड में एडजस्ट कर सकते हैं, बट जो बेडरूम का साइज है वह सेम ही रहेगा। और इसके लिए यहाँ पे अटैच टॉयलेट दिया गया है चार बाई नौ फीट का, तो बहुत बड़ा टॉयलेट है ये। और उसमें सारा कुछ जो है बड़े आराम से आप एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो है स्टेयर केस दिया गया है, जो यहाँ से लेके यहाँ तक सात फीट चौड़ा है, तीन फीट या तीन फीट या और बीच में एक फीट का गैप है। तो जो स्टेयर केस है इसको भी वास्तु को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, क्योंकि वास्तुशास्त्र में कहा गया है स्टेयर केस को हमेशा राइट साइड ही टर्न होना चाहिए।
मतलब कि क्लॉक वाइज ही घूमना चाहिए। तो यहाँ से यदि आप आएंगे तो यहाँ से राइट टर्न होते हुए छत के ऊपर चले जाएंगे। तो यह वास्तु को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। बात करते हैं किचन की, तो साउथ ईस्ट में किचन दिया गया है जो कि अपने एकदम उत्तम स्थान पर है। वास्तु को ध्यान में रखते हुए इसको बनाया गया। तो एक लाइक तो बनता ही है, तो आप लोग तुरंत एक लाइक कर दें। और जो लोग चैनल पर नए हैं या आप देखिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो फ्रेंड, जो ये है आप लाइट ग्रीन देख रहे हैं, ये जो किचन प्लेटफॉर्म है। और इस साइड जो ईस्ट के साइड में आप अपने गैस चूल्हे का लेआउट करेंगे। कि जो हम भोजन बनाते हैं तो अपना फेस पूरब दिशा में होना चाहिए, तो उससे बनने वाला भोजन स्वादिष्ट होता है। वह हमारे लिए और हमारे शरीर के लिए, हमारे परिवार के लिए बहुत अच्छा होता है, शुभ माना गया है। तो आप इस बात को ज़रूर ध्यान में रखें। और यहाँ पर देखिए हॉल से ही पूजा रूम दिया गया है और उसमें देखिए एक दरवाज़ा यहाँ से भी लगाया गया है, एक एंट्री इस साइड से भी है, पूर्व दिशा की तरफ से भी दिया गया है। तो फ्रेंड्स, यह रहा आज का एक प्लान और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। यह प्लान आप लोगों को कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। तो फ्रेंड्स, यह जो आप लोग हरा देख रहे हैं यह इसका कॉलम लेआउट है, आप लोग देख सकते हैं। और यह जो ब्लू वाला है यह जो है डोर है। डोर का साइज आप जो है तीन बाई सात फीट रख सकते हैं, जो कि मीडियम साइज है, स्टैंडर्ड साइज है तीन बाई सात फीट। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि यह प्लॉट चारों तरफ से ओपन है, तो वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप चारों तरफ से विंडो इसमें लगा सकते हैं। तो एक लाइक तो बनता ही है, तो आप लोग तुरंत एक लाइक कर दें। और जो लोग चैनल पर नए हैं या आप देखिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता है।